प्रत्यावर्ती धारा के आर एम एस मान तथा शिखर मान आई जीरो में संबंध है, तो इसका सही हो, आंसर हो जाएगा C, I R M S equal to I zero upon root two. प्रत्यावर्ती धारा का वर्गमाध्य मूल मान seven by root two ampere है, इसका औसत मान होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा सी, शून्य, इसका सही आंसर है। शुद्ध प्रतिरोध में प्रवाहित प्रत्यावर्ती धारा तथा आरोपित विद्युत वाहक बल में कलांतर है, तो इसका ए आंसर हो जाएगा, इसका भी शून्य होगा। श्रेणीबद्ध एलसीआर प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में omega L equal to one upon omega C होने पर क्या होगा? ए इसका सही आंसर है, धारा अधिकतम होती है। एलसीआर परिपथ में यदि धारा का विद्युत वाहक बल के बीच कलांतर फाई है तो शक्ति गुणांक का मान होता है। इसका सही आंसर होगा B, cos phi. L R परिपथ का कलांक होता है A, L upon R. C R परिपथ का कलांक होता है, एल आर परिपथ का कलांक क्या होगा? एल अपॉन आर. और सी आर परिपथ का कलांक क्या होगा? R C. L C R परिपथ में प्रत्यावर्ती धारा के मान प्रेरक प्रतिघात एक्स एल तथा धारितीय प्रतिघात एक्स सी अनुनाद की स्थिति होती है, तो इसका भी बी आंसर हो जाएगा XL equal to X C. यदि एक एल सी आर परिपथ प्रत्यावर्ती धारा के साथ अनुनादी अवस्था में हो तो अनुनादी आवृत्ति निर्भर कहती है, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा एल और सी। एल सी आर परिपथ में यदि परिपथ की प्रतिबाधा जेड है तो शक्ति गुणांक होगा, इसमें शक्ति गुणांक क्या होगा? सी इसका होगा आर अपॉन जेड। यदि जे धारा घनत्व वेक्टर तथा न्यू आवेश घनत्व है तो डेल जे इक्वल टू होगा minus D del mu upon D T को कहते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, सांतत्य समीकरण। आधा आदर्श धारा स्रोत का आंतरिक प्रतिरोध होता है, तो इसका ए होगा अनंत। एलसीआर परिपथ में प्रतिबाधा होती है, तो इसका ए हो जाएगा root of R square plus omega L minus one upon omega C का होल स्क्वायर, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। सही धारा के लिए डाइवर्स जे का मान होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए जीरो। किसी विद्युत नेटवर्क में सक्रिय अवस्था होती है, तो इसका भी सही आंसर हो जाएगा डी, वोल्टेज स्रोत। क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है, इसका न्यूटन प्रति कूलम इसका आंसर हो जाएगा। साइक्लोट्रॉन से प्राप्त किए जा सकते हैं, इसका सही आंसर है टेन एम ई वी ऊर्जा के अल्फा कण। यदि साइक्लोट्रॉन में डी की त्रिज्या आर व आरोपित विभवांतर की आवृत्ति एफ है तो इससे कोई आवेशित कण अधिकतम ऊर्जा प्राप्त कर सकता है, इसका सही हो जाएगा two pi square M F square R square, इसका सही आंसर हो जाएगा। साइक्लोट्रॉन में आरोपित विभवांतर का शिखर मान भी तथा आकृति एफ है, इसके द्वारा प्राप्त आवेशित कण की अधिकतम ऊर्जा के की आरोपित विभवांतर भी पर निर्भर करता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ए, के proportional to V. C R O में तीव्रगामी इलेक्ट्रॉन पुंज की प्राप्ति होती है, इसका भी ए हो जाएगा इलेक्ट्रॉन गन से। जब कोई आवेशित कण किसी चुंबकीय क्षेत्र में की दिशा के लंबवत प्रवेश करता है तो कण पर लगने वाला बल कण को निम्नलिखित पथ के अनुदिश चलने पर बाध्य करेगा। इसका सी आंसर हो जाएगा वृत्त। एक आवेशित कण को एक समान चुंबकीय क्षेत्र के समांतर दिशा में छोड़ा गया है, इसका मार्ग होगा रेखिक। टेन ईवी ऊर्जा का एक electron one one into ten to the power minus four weber metre square के चुंबकीय क्षेत्र में वृत्ताकार मार्ग में चक्कर लगा रहा है। वृत्ताकार मार्ग की त्रिज्या होगी, इसकी त्रिज्या होगी जीरो पॉइंट वन वन मीटर। एक आवेशित कण एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल रेखाओं से 45 अंश का कोण बनाते हुए प्रवेश करता है। चुंबकीय क्षेत्र में कण का मार्ग होगा, तो इसका मार्ग क्या होगा? कुंडलिनी पथ, कुंडलिनी पथ इसका मार्ग होगा, इसका सी आंसर हो जाएगा। त्वरित्र का उपयोग किया जाता है आवेशित कणों की ऊर्जा बढ़ाने के लिए। देखिए त्वरित्र में दो क्रमिक नलियों के बीच की दूरी व नली की लंबाई दोनों धीरे धीरे बढ़ती हैं। इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मात्रक है, तो इसका ए हो जाएगा ऊर्जा। एक भ्रमावस्था में ई आवेश के इलेक्ट्रॉन को टेन वोल्ट के विभवांतर द्वारा त्वरित किया जाता है, तो इसकी ऊर्जा कितनी होगी इसे भी हम सॉल्व करके ही मालूम कर सकते हैं। टेन इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसका आंसर हो जाएगा। आगे है, यदि एक आवेशित कण विद्युत क्षेत्र ई तथा चुंबकीय क्षेत्र बी में भी वेग से गतिमान है तो इस पर लगने वाला बल होगा, तो इसका डी आंसर हो जाएगा सही, Q E into V cross B. Thyman परवलय विधि से प्राप्त परवलय की नाभिलंब लंबाई अधिक होगी, इसका भी सी हो जाएगा हाइड्रोजन के लिए। इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश होता है, इसका ए हो जाएगा one point seven six into ten to the power eleven coulomb प्रति किलोग्राम। क्रॉस ई तथा बी क्षेत्रों में अभिक्षेपित निकलने वाले आयनों का वेग है ई अपॉन we. परस्पर लंबवत विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र जिनकी तीव्रता क्रमशः टेन वोल्ट प्रति मीटर तथा zero point one weber metre square है कि लंबवत आवेशित कण की पर गति कर रहा है तो इसका वेग होगा। इसका सही होगा हंड्रेड मीटर प्रति सेकंड। एक आवेशित कण एक ऐसे क्षेत्र में प्रवेश करता है जहां परस्पर समांतर तथा आवेशित कण की गति की दिशा के लंबवत एक साथ एक समान विद्युत क्षेत्र एवं चुंबकीय क्षेत्र कार्यरत होते हैं। कण का मार्ग होगा तो इसका भी डी होगा परवलयाकार। चुंबकीय लेंस में उपयोग करते हैं तो इसका ए सही हो जाएगा। कुंडली में धारा प्रवाहित करके इलेक्ट्रॉन पुंज की गति की दिशा में चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय लेंस की फोकस दूरी बदली जा सकती है तो इसका डी आंसर हो जाएगा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बदलकर। कैथोड किरणों पर कौन सा आवेश होता है? तो इसका ए हो जाएगा ऋणात्मक आवेश कैथोड किरणों पर होता है और एनोड पर क्या होता है? धनात्मक आवेश। सबसे सरल द्रव्यमान स्पेक्ट्रोग्राफ दिया था, किसने दिया था सबसे सरल द्रव्यमान स्पेक्ट्रोग्राफ? इसका हो जाएगा ए जे जे थॉमसन ने। दिल की धड़कन से संबंधित विद्युतीय क्रियाकलापों का ध्वन्यालेखन कहलाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। क्रुक का अदीप्त भाग पाया जाता है विसर्जन नलिका में। अगला है टेलीविजन फिक्चर ट्यूब में इलेक्ट्रॉन पुंज का विक्षेपण होता है तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, कुंडली से प्रवाहित धारा द्वारा।
इस वीडियो में BSc second year physics paper two के जितने भी क्वेश्चंस पेपर में आ सकते हैं उन सभी को करवा दिया गया है। अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में करवाएंगे। तब तक को चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you.